बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 64 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 64 है हीप्स। इससे पहले हमने प्रीवियसली डिस्कस किया कि जब आप किसी किस्म का कोई डेटा स्ट्रक्चर है जो कि डायनामिक मेमोरी एलोकेशन रिक्वायर करता है तो उसको बनाना चाहेंगे तो आपको रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करने की ज़रूरत पड़ेगी। जो रन टाइम पे मेमोरी एलोकेट करते हैं वो कहाँ से आती है? जिस पोर्शन ऑफ प्रोग्राम में से वो रन टाइम पे आप मेमोरी एलोकेट होकर आ रही है उसको हीप कहा जाता है। तो हीप एक लॉजिकल स्ट्रक्चर है और जितनी भी डायनामिक एलोकेशन है वो सारी हीप के अंदर पड़ी होती है। आम तौर पे जो भी हीप से रेलेवेंट प्रोग्रामिंग होती है उसके अंदर क्या होता है कि एक प्रोग्राम आम तौर पे एक ही हीप यूज़ कर रहा है। जब भी उसको मेमोरी एलोकेशन की ज़रूरत पड़ती है वो हीप से कुछ मेमोरी एलोकेट करता है और उसको यूज़ करता है, फिर एलोकेट करता है, यूज़ करता है। जब भी जितनी भी दफ़ा उसको ज़रूरत पड़ेगी वो एक ही हीप होगी जिसमें से कि वो मेमोरी एलोकेट कर सकता है। और विंडोज़ के अंदर भी आपने देखा है कि बहुत बड़ी लार्ज वर्चुअल स्पेस होती है, तो अगर हीप का अगर सेगमेंट देखें तो हीप का सेगमेंट बहुत लार्ज है और इस तरह मेमोरी एलोकेट करता जाए करता जाए वो बहुत सारी मेमोरी जो है एलोकेट कर सकता है हीप में से, उसको और मज़ीद हीप की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर ठीक है, अगर आपको एक ही हीप की ज़रूरत है वेल एंड गुड, लेकिन कई सारे ऐसे रीज़न्स हैं जिसकी वजह से एक से ज़्यादा हीप की भी आपको ज़रूरत पड़ सकती है। अगर एक से ज़्यादा हीप की ज़रूरत पड़ती है तो विंडोज़ इस चीज़ को भी सपोर्ट करती है कि एक प्रोग्राम जो है या एक थ्रेड जो है उसके साथ कई सारी हीप्स जो हैं वो एसोसिएट की जाएँ। बाय डिफ़ॉल्ट हर थ्रेड के साथ एक हीप एसोसिएटेड होती है, यानी कि विंडोज़ एक पूल ऑफ हीप्स जो है वो मेंटेन करता है और उस पूल में से आ, ही हमेशा कोई हीप एलोकेट होती है और उस हीप में से ही आप डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट हर थ्रेड के पास एक हीप होती है, लेकिन देर आर सर्टन रीजंस जो आगे चल के हम डिस्कस करेंगे, आप की एक थ्रेड जो है वो मल्टीपल हीप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर एक ही हीप का इस्तेमाल करना है तो उस केस के अंदर जो आपके फंक्शंस हैं, रन टाइम लाइब्रेरी फंक्शंस हैं, उनको ही आप यूज़ कर सकते हैं फॉर मेमोरी एलोकेशन, जैसे एम एलोक है, सी एलोक है, फ्री है, इनकी मदद से आप इजीली मेमोरी एलोकेट कर सकते हैं। लेकिन अगर एक से ज़्यादा हीप्स का इस्तेमाल करना है तब ये सारे रन टाइम लाइब्रेरी फंक्शंस जो हैं यूज़लेस हो जाते हैं। उस केस में फिर आपके विंडोज़ के ही फंक्शंस यूज़ होंगे, विंडोज़ की ए पी आईज़ ही यूज़ होंगी फॉर हीप एलोकेशन।
विंडोज़ के अंदर आपको पता है जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जितने भी रिसोर्सेज हैं, वो ट्रीट होते हैं एज ऑब्जेक्ट्स, और हर ऑब्जेक्ट का क्या होता है, एक हैंडल होता है। तो हीप भी इसी तरह का एक ऑब्जेक्ट है और हीप का भी हैंडल होता है। और जब भी आप को मेमोरी एलोकेट करने की ज़रूरत पड़ेगी, डायनामिक मेमोरी एलोकेट करने की ज़रूरत पड़ेगी एट रन टाइम, तो आप इसी हीप के हैंडल को यूज़ करेंगे। किसी तरह अगर आपके पास हीप का हैंडल आ जाता है तो आप वो हैंडल स्पेसिफाई करेंगे, बताएंगे कि ये वाली हीप है, और इस हीप में से फिर आप बताएंगे कि जी हमने मेमोरी एलोकेट करनी है। बाय डिफ़ॉल्ट हर प्रोसेस के पास एक हीप होती है, और अगर आपने उस हीप का हैंडल गेट करना है तो आपके पास एक बड़ी सिंपल सी एपीआई है, गेट प्रोसेस हीप। ये आपको प्रोसेस की हीप का हैंडल रिटर्न करेगी। इस एपीआई को देखते हैं। इस एपीआई के अंदर आप देख सकते हैं कि जस्ट एक रिटर्न टाइप है हैंडल, और इसको कोई भी वैल्यू पास नहीं हो रही है। ये एपीआई क्या करेगी, आपको हीप का हैंडल रिटर्न करेगी। अगर नल रिटर्न करती है तो इसका मतलब है फेलियर हो गया किसी वजह से, उसको हीप का हैंडल नहीं मिला। इसमें इनवैलिड हैंडल वैल्यू नहीं आती, इसमें नल आता। तो ये एक चीज़ है जो कि आपको पता होनी चाहिए। आपको नल चेक करना चाहिए, अगर नल आया तो इसका मतलब है कि ये एपीआई फेल होगी। फिर हम देखते हैं कि जी कई ऐसे रीज़न्स हैं जिसकी वजह से एक से ज़्यादा हीप की हमें ज़रूरत पड़ेगी, और अगर एक से ज़्यादा हीप की हमें ज़रूरत पड़ती है तो उसके लिए फिर हमें कुछ और भी करना पड़ेगा, नई हीप्स भी क्रिएट करनी पड़ेगी। अब क्वेश्चन ये है कि हमें एक से ज़्यादा हीप की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? एक हीप है और उसका साइज़ भी बहुत लार्ज है, उसमें से हम बेशुमार मेमोरी ले सकते हैं, तो हमें फिर मल्टीपल हीप्स की ज़रूरत क्या पड़ेगी? मल्टीपल हीप्स की हमें इसलिए नहीं ज़रूरत पड़ेगी कि हीप के अंदर मेमोरी ख़त्म हो जाएगी। मल्टीपल हीप्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी अपनी आसानी के लिए। कई किस्म की आसानियाँ हो सकती हैं मल्टीपल हीप्स बनाने से। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हर थ्रेड के पास अपनी अपनी एक हीप हो तो आपस में थ्रेड्स की एक दूसरे के साथ इंटरफेरेंस जो है वो कम हो जाएगा, थ्रेड्स का आपस में इंटरेक्शन कम हो जाएगा। एक तरह से थ्रेड्स मेमोरी के लिहाज से आइसोलेट हो जाएंगे, इंसुलेट हो जाएंगे एक दूसरे से, आपस में जो उनकी कपलिंग है वो कम हो जाएगी। और एज अ प्रोग्रामर आप चाहेंगे कि मुख्तलिफ थ्रेड्स की आपस में कपलिंग जो है कम हो। जब कपलिंग कम होगी फिर सिंक्रोनाइजेशन की भी आपको ज़रूरत कम पड़ेगी। फिर आ, मेमोरी कंटेंशन, एक ही मेमोरी स्पेस है, उसको बार बार मुख्तलिफ थ्रेड्स एक्सेस करना चाह रही हैं, तो वहाँ से मेमोरी कंटेंशन प्रोड्यूस होती है। हर एक ही लेकिन अपनी अपनी स्पेस है तो इस तरह की कोई कंटेंशन नहीं होगी। काम जो है वो मोर ऑप्टिमली चलेगा, फास्टर चलेगा, उसके अंदर किसी किस्म की ब्लॉकिंग भी नहीं होगी। तो ये एक और एडवांटेज हमें नज़र आता है कि हर थ्रेड के पास अपनी अपनी एक हीप हो। फ्रेगमेंटेशन जो है ये एक और हमें एडवांटेज नज़र आता है कि अगर आप के पास मुख्तलिफ़ किस्म के डेटा स्ट्रक्चर्स हैं, मुख्तलिफ़ साइज़ हैं, जिस तरह लिंक लिस्ट ही है, मुख्तलिफ़ साइज़ की आपके पास लिंक लिस्ट है। एक लिंक लिस्ट के अंदर नोड का साइज़ डिफरेंट है, दूसरे के अंदर साइज़ नोड का डिफरेंट है, तो दोनों लिंक लिस्ट के लिए आप अलग अलग हीप बनाएंगे तो वो ऑप्टिमल होगा। क्यों ऑप्टिमल होगा? क्योंकि अगर मिक्स्ड साइज़ की एलोकेशंस कर रहे हैं आप हीप में से, वहाँ पे फ्रेगमेंटेशन ज़्यादा होगी, छोटे छोटे चंक्स मेमोरी के अंदर रह जाएंगे जो कि एलोकेट नहीं किए जा सकेंगे। अगर हर डेटा स्ट्रक्चर, हर डेटा एलिमेंट जो है वो एक ही हीप में से एलोकेट हो रहा है तो और फिर बाद में डी एलोकेट भी हो रहा है, तो बीच में बहुत ज़्यादा फ्रेगमेंटेशन होगी। तो फ्रेगमेंटेशन जो है वो प्रॉब्लमेटिक होती है, कंप्यूटेशनल इंटेंसिव भी होती है, तो फ्रेगमेंटेशन को हम अवॉइड करना चाहेंगे। तो जो जो हमने एलिमेंट्स जो हैं जिनको एलोकेट करना है, हर एलिमेंट को उसके साइज़ के मुताबिक अलग अलग हीप में से एलोकेट किया जाएगा। यानी कि अगर दो डिफरेंट लिंक लिस्ट हैं जिनके अंदर नोड्स के साइज़ डिफरेंट हैं, तो दोनों के लिए अलग अलग हीप्स बनाई जाएंगे। इस तरह से फ्रेगमेंटेशन भी काम होगी। तो फ्रेगमेंटेशन को हम रिड्यूस कर सकते हैं यूजिंग मल्टीपल हीप्स। फिर इसके अलावा सिंक्रोनाइजेशन जो है, सिंक्रोनाइजेशन बड़ी सिंपलीफाई हो जाती है। इस तरह का जो डायनामिकली एलोकेटेड मेमोरी है, अगर उस मेमोरी को मल्टीपल हीप्स यूज़ कर रही हैं तो आपको उनके बीच में सिंक्रोनाइजेशन करनी पड़ेगी। और अगर हर एक हर थ्रेड की अपनी स्पेस जो है वो अलग अलग है, इंसुलेटेड है, तो वहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन की भी ज़रूरत जो है वो रिड्यूस हो जाती है। फिर जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल ट्री है, ट्री एक डायनामिक स्ट्रक्चर है। ट्री के अंदर आप मुख्तलिफ़ किस्म के एल्गोरिदम्स बनाते हैं ट्री को ट्रेवर्स करने के लिए। अब जब ट्री जब है आपको ज़रूरत नहीं पड़ रही है, प्रोग्राम आपका एंड हो रहा है, तो आप ट्री के लिए डी एलोकेशन करते हैं। आप बारी बारी हर नोड पे जाते हैं, ट्रेवर्स करते हैं और हर नोड के लिए मेमोरी जो है डी एलोकेट करते हैं। कई सारी कंप्यूटर, एक ट्री है उसके अंदर मिलियंस ऑफ नोड हैं, पता नहीं कितनी कंप्यूटेशंस लगेंगी जिससे कि आप उस ट्री के लिए मेमोरी डी एलोकेट करेंगे। तो रादर देन कि आप ट्री के लिए डी एलोकेशन करें, हर एक नोड के लिए डी एलोकेशन करें, आप क्या कर सकते हैं, उस ट्री को आप एक हीप में से जितनी भी उसके अंदर मेमोरी यूज़ हो रही है वो एक हीप में से एलोकेट करें, और जब उस ट्री की ज़रूरत नहीं है, बजाय इसके कि पूरी हर एक नोड को आप अलग अलग जाके डी एलोकेट करें, आप ये करेंगे कि आप पूरी हीप को ही डी एलोकेट कर देंगे। यहाँ आपकी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन जो हैं वो रिड्यूस हो जाती हैं। तो इस लिहाज से भी अलग अलग हीप रखने के लिए फॉर अलग अलग डायनामिक डेटा स्ट्रक्चर्स जो है वो बड़ा यूज़फुल हमें नज़र आ रहा है। फिर एक प्रिंसिपल है जिसको हम कहते हैं principle of locality. Operating systems के अंदर आप लोगों ने पढ़ा होगा principle of locality. Principle of locality के मुताबिक अगर एक मेमोरी एरिया जो एक्सेस हुआ है रिसेंटली, तो उसके फिर से एक्सेस होने की प्रोबेबिलिटी जो है इंक्रीज़ हो जाती है। अब अगर आपके पास एक ही हीप है जिसमें से सारी एलोकेशंस हो रही हैं, तो अगर कोई छोटे छोटे एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि आपने एलोकेट किए हैं, एक स्पेस पे एलोकेशन हुई, फिर काफ़ी आगे जाके फिर एक और छोटा सा एलिमेंट एलोकेट हुआ, फिर काफ़ी आगे जाके एक छोटा सा एलिमेंट एलोकेट हुआ, अब वो जो सारे एलिमेंट्स हैं वो फार अपार्ट हो गए हैं। वो हैं एक ही डेटा स्ट्रक्चर के लेकिन फार अपार्ट हो गए हैं। अब किसी प्रोग्राम को उस डेटा स्ट्रक्चर को एक्सेस करने की कोशिश करता है तो क्या कर होगा कि पेज फॉल्ट्स ज़्यादा करोगे। हो सकता है उस एलिमेंट का एक ही पेज मेमोरी में हो, बाकी पेजेस जो हों वो डिस्क में हो। लेकिन अगर वो सारे एलिमेंट्स इकट्ठे एलोकेट हुए हुए हैं, एक ही हीप में से एलोकेट हुए हैं, तो इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि वो पास पास प्लेस्ड हों, वो सारे एलिमेंट्स जो हैं वो करीब करीब प्लेस्ड हों। अगर छोटी छोटी हीप्स होंगी for each separate data structure, तो उसके अंदर नंबर ऑफ पेज फॉल्ट के चांसेस जो हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं। तो ये एक और एडेड एडवांटेज है अगर अलग अलग हीप्स रखने का।